नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Future Librarian के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो लाइव सेशन के माध्यम से आप लोगों के साथ जुड़े हैं तो एक बार आ जाइएगा सभी साथी। इस स्पेशल लाइव सेशन के साथ में आप लोगों से बातचीत करेंगे। और जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों कि अपनी क्लासेज जो है वो लगातार आप लोगों के लिए रन की जा रही हैं, संचालित की जा रही हैं बड़े और ऑथेंटिक स्वरूप के साथ। तो एक बार कमेंट वमेंट कर दीजिए, क्या आवाज़ वाज क्लियर है? क्या आवाज़ क्लियर है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं कि हाँ बिल्कुल आवाज़ वाज क्लियर है, जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि अपना लाइब्रेरी साइंस का जो ऑथेंटिक स्वरूप है वो आपको यहाँ से देखने को मिलेगा, या लाइब्रेरी साइंस की जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो सारी की सारी अपन इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपन क्या करेंगे, शुरू करेंगे। तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस विशेष परिचर्चा में। और विशेष परिचर्चा जो है मित्रों वो हमारी रहेगी कि कैसे करें ugc net, ठीक है ना। बिल्कुल अपने साथ जो जो साथी जुड़े हैं लगातार जुड़िएगा भाई, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, आपके लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट सेशन है आज का अपना। तो एक बार सभी लोग आ जाइएगा, लाइव आ जाइएगा, लाइव जुड़ते हैं सभी से। शिव शंकर जुड़े हैं अपने साथ में, बिल्कुल भाई क्लियर है सब कुछ। तो एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ कमेंट करके आप अपने बारे में जो भी क्यूरीज हैं वो आप हमारे साथ क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं, ठीक है ना। तो सभी साथियों का स्वागत है अपने Future Librarian के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसा मैंने आपको कहा कि कल ugc net की डेट जो है दोस्तों वो अनाउंस हो चुकी है और उसका एक फिक्स शेड्यूल जो है वो भी जारी हो चुका है। तो फिक्स शेड्यूल जो है वो किस प्रकार का है, कैसा है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी जो है वो हम आप लोगों को इसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से बता रहे हैं। तो लाइब्रेरी साइंस में आपको देखना है, वेरी गुड आफ्टरनून आप सभी को। लाइब्रेरी साइंस में अभी जो नेट की डेट आई है, पहले तो सबसे पहले तो सेशन का आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ये है दिसंबर 2023 का, दिसंबर 2023 का ugc net है, ठीक है, याद रखिएगा। कब का भाई? दिसंबर 2023 का, जो आपके कॉलेज लाइब्रेरियन के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है।
अगर आप कॉलेज लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं या कॉलेज लाइब्रेरियन के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं, आप संभवतया आने वाले समय में दो जो वैकेंसी है उनमें अगर आप शामिल होना चाह रहे हैं तो वहाँ के लिए ये जो पड़ाव जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसके लिए आपके पास में दिसंबर 2023 का जो नेट है वो आपके पास में क्या है भाई, वो आपका क्वालिफाई होना चाहिए। एक गोल्डन चांस है आपके लिए ऐसा। तो इस गोल्डन चांस में अगर आप भागीदार बनना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि हमारी जो ये क्लासें हैं वो लगातार इसी पड़ाव के लिए हैं कि आप यहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीख पाएँ, ठीक है ना। तो सभी को वेरी गुड आफ्टरनून। जैसा मैंने आपको कहा कि हमारी ये जो क्लासें हैं ये किसी भी समय संचालित हो जाती हैं, उसके लिए तो हम आपको जैसे पहले बता चुके हैं कि आप नोटिफिकेशन को ऑन रखिए। नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि हम कितनी बजे आपसे रूबरू होंगे या कितनी बजे अपन बातचीत करेंगे, ठीक है ना। बिल्कुल आप सभी को राम राम। बातचीत करेंगे। जैसा मैंने आपको कहा है कि जो जो चीज़ें आपको यहाँ से देखनी है, किस तरीके से आप पहले ही अटेम्प्ट में आप UGC NET Qualify कर जाएं, वो तरीका हम यहाँ से बातचीत करेंगे। तो वेरी गुड आफ्टरनून भाई आपको भी, सभी को बेटा। तो बातचीत करेंगे जैसा मैंने आपको कहा ugc net के लिए, तो पहले तो आप डेट ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सबसे पहले तो आप डेट जो है उसको आप ध्यान रखिएगा कि ugc net की जो डेट अभी अनाउंस हुई है वो डेट कब से है, ठीक है ना। ugc net और कौन सा सेशन है तो आप याद रखिएगा दिसंबर 2023 का, ठीक है। दिसंबर 2023 का सेशन है और इस सेशन में आपको क्या करना है, कैसे करना है, वो सारी बातचीत अपन शामिल करेंगे। वेरी गुड आफ्टरनून भाई ममता, रानी, धर्मवीर आपको भी बिल्कुल, सुभद्रा नमस्ते भाई आपको भी, महाराष्ट्र से हमारे साथ जुड़ी हैं, तारा बिल्कुल very good afternoon, Kavita Godara सभी को वेरी गुड आफ्टरनून भाई आप सभी को, ठीक है ना। जो जो साथी अपने साथ जुड़े हैं, संदीप जुड़ा है, वेरी गुड आफ्टरनून भाई संदीप आपको भी, इधर नयन जो भी जुड़े हैं। पहली बात तो ये है, है कब का सीन, तो आप याद रखिएगा ये दिसंबर 2023 की नेट है। और जैसा मैंने आपको बताया है पहले भी, आप इसके लिए डायरेक्ट आप कहाँ जा सकते हैं, डायरेक्ट आप nta की साइट से भी जा सकते हैं, ठीक है ना। nta की साइट से भी आप जा सकते हैं, वहाँ पर इसकी फुलफिल जो चीज़ें हैं वो वहाँ पर दे रखी हैं, तो उसको भी आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है ना। जो जो चीज़ें हैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो कंप्लीट है। देखो यहाँ पर लिखा आ रहा है जैसा का सीन, ये लो अपन सारी चीज़ें एक साथ यहीं से कर लेते हैं, ठीक है। देख लीजिएगा ये यहाँ का सीन सारा कंप्लीट यहीं पर आ जाएगा, तो यहाँ ही से अपन क्या करेंगे इसको देख लेंगे, ठीक है ना। तो कहने का मेरा तात्पर्य यही है दोस्तों कि अभी जो नोटिफिकेशन आया है उस नोटिफिकेशन को ध्यान में रखते हुए आप क्या कर सकते हैं, अपनी तैयारी को यहाँ से जारी रख सकते हैं, ठीक है ना।
यहाँ से आप अपनी तैयारी को क्या कर सकते हैं, जारी रख सकते हैं। इसके लिए जो जो डेट है वो सारी कैसी फाइनलाइज है, देखो यहाँ का जैसा सीन है वो आपको ध्यान में रखना है। यानी यहाँ से डेट है तीस सितंबर से ये फॉर्म शुरू होंगे और तीस सितंबर से लेकर ध्यान रखना है दोस्तों आपको 28 अक्टूबर तक इस डेट में आप क्या कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इसमें कोई किसी प्रकार की जो फीस वीस का सीन है वो है उनतीस अक्टूबर तक। कोई आपको करेक्शन करना है तो टू डेज के लिए आप क्या कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बातचीत करेंगे दोस्तों तो आप कौन से वीक में एग्जाम सिटी है वो उसका नवंबर में, और डाउनलोड कब कर सकते हैं एडमिट कार्ड तो वो आप ध्यान रखिएगा वो दिसंबर में, और फिक्स शेड्यूल है छः से लेकर बाईस दिसंबर के बीच में क्या होंगी इसकी एग्जाम हो जाएंगी। और आगे देखिएगा, आगे और भी चीज़ें हैं इसमें, इसमें आगे और भी चीज़ें दी हुई रहेंगी, सेंटर का सबका सीन दिया हुआ रहेगा, साथ ही जो ये फीस वीस का शेड्यूल है वो आप यहाँ से देखिएगा। और भी बातें अपन यहाँ शामिल करेंगे, जैसे आप अगर ये मानते हैं कि इसका रिजल्ट कब आए, इसका रिजल्ट कब जारी हो, तो उसका भी एक फिक्स शेड्यूल है दोस्तों, आप याद रखिएगा। इसका रिजल्ट जो है nta का वो भी आप ध्यान रखिएगा विथ वन मंथ, ठीक है ना, यानी एग्जाम के एक महीने बाद, ठीक है, एक महीने बाद में क्या है भाई इसका रिजल्ट जो है वो आने का क्या रहेगा, पूरा चांस रहेगा, यानी हंड्रेड एंड वन परसेंट क्या है उसको रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है ना। तो वो भी आप यहाँ से क्या रखिएगा, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल भाई, जो जो साथी जुड़े हैं अपने साथ में, गौतम जुड़ा है गंगानगर से, वेरी गुड आफ्टरनून आपको भी। दिलीप जी जुड़े हैं अपने साथ भाई, वेरी गुड आफ्टरनून आपको भी। इधर संदीप जुड़ा है, वेरी गुड आफ्टरनून। जो जो साथी जुड़े हैं बिल्कुल स्वागत है सभी का। सीखा मैराथन क्लास भी लाएंगे। देखो समय के साथ में आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो अपने इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको क्या होंगी, उपलब्ध होंगी। फिलहाल अपन बातचीत करते हैं कि कैसे करें आप ugc net पहले अटेम्प्ट में आप कैसे हो जाएं, कैसे आप पार लगा दें अपनी इन चीज़ों को, या कैसे ऐसा कौन सा मेथड आप अपनाएं जिससे आपका नेट जो है वो वन टाइम में ही आप क्या हो जाएं, क्वालिफाइड हो जाएं। आने वाले कॉलेज LIBRARIAN के लिए आप एलिजिबल हो जाएं। वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं दोस्तों कि बोलना और कहना बहुत आसान होता है, देखो ठीक है ना, बोलना और कहना बहुत आसान होता है, लेकिन अगर आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो असंभव तो कुछ है ही नहीं, ऐसे मानिएगा। nta ugc net यानी असंभव तो कुछ है ही नहीं इस धरती पर, ये मानिएगा। आप जो, जो भी आप तलब लेके अपने इस लक्ष्य को पाने की कोशिश करेंगे तो संभवतः ये जरूर पार होगा, और पार होगा तो उसके लिए मैंने जैसा आपको कहा कि उसके लिए आप अपने आप को थोड़ा सा प्रिपेयर कीजिए सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। ये नेटवाल जी कह रहे हैं, क्या करें कि नेट के सही बुक कौन सी है और क्या syllabus है। syllabus तो कंप्लीट टेन यूनिट का है, आपने देखा है दस यूनिट का syllabus है कंप्लीट, यानी टोटल यूनिट जो है वो टेन यूनिट है दोस्तों। और दस यूनिट आप देखेंगे तो उसमें से आप ये मान के चलिएगा कि पांच जो यूनिट हैं वो बेसिक फंडामेंटल्स हैं। पांच जो यूनिट हैं वो क्या है भाई, वो बेसिक फंडामेंटल्स हैं। यानी पांच यूनिट को आप देखेंगे तो पांच यूनिट में मटेरियल ऐसा है जो आपने कहीं ग्रेड थर्ड में, कहीं ग्रेड सेकंड में या कहीं कोई अन्य ई एम आर एस या के वी एस, डी एस एस बी या एन वी एस में जो पढ़ा है, वैसी पांच यूनिट तो वहीं शामिल है। अब आपको एक्स्ट्रा पांच तैयार करनी है। जैसा मैंने आपको पूर्व की क्लासेज में बताया है दोस्तों कि दुनिया में भगवान के अलावा और कोई परिपूर्ण नहीं होता है, ठीक है ना। तो परिपूर्ण नहीं होता है तो आप ये समझिए कि आपके बेसिक फंडामेंटल क्लियर होने चाहिए, पहले आप उसके लिए किताब खरीदिए। जैसे नेट के लिए कौन सी बुक है वही मैं बता रहा हूँ नेटवाल भाई, ठीक है ना। यानी आप सबसे पहले उस syllabus को आप क्या कीजिए, रीड कीजिए, syllabus को पढ़िए पूरे को, पूरा syllabus जो है उसको आप रीड कीजिए। उस syllabus में देखिए कि कौन सी चीज कहाँ शामिल है, ठीक है ना, कौन सी चीज कहाँ शामिल है, बेसिक फंडामेंटल कौन से हैं। जैसे फर्स्ट यूनिट में आप आएंगे तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको अवेलेबल हो जाएगी। आप सेकंड यूनिट में आएंगे तो वहां पर लॉज मिल जाएंगे, प्रिंसिपल्स मिल जाएंगे, या रिसोर्स शेयरिंग जो है वो वहां पर आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। यानी आप अकॉर्डिंग टू syllabus आएंगे तो अकॉर्डिंग टू syllabus आपको जोड़ नहीं आएगा दोस्तों, ये बात है। आप जैसा मैंने आपको कहा कि syllabus के अकॉर्डिंग आप चलिए, वहां से आपको पता चलेगा। फर्स्ट यूनिट में आप आएंगे, ज्यादा दुविधाओं का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। आप नॉर्मली इंफॉर्मेशन क्या होती है, साथ ही इंफॉर्मेशन ट्रांसफर क्या होता है, इंफॉर्मेशन लिटरेसी क्या होती है, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल क्या होता है और इंफॉर्मेशन सोसाइटी क्या होती है। चार बातें जो है वो मैंने आपको बताई हैं। ये चारों से एक एक प्रश्न बनने के पूरे चांसेज है, ठीक है ना। जैसे क्या क्या है देखिएगा, जैसे मैंने आपको बताया इंफॉर्मेशन सोसाइटी, ठीक है ना, याद रखिएगा। ऐसे ही मैंने आपको यहाँ शामिल किया इंफॉर्मेशन रिट्रीवल, ठीक है, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल को शामिल किया। ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, रिट्रीवल के साथ में ही याद रखना है, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल के साथ में ही, ठीक है ना। ऐसे ही आप बढ़ेंगे तो आप पाएंगे यहीं पर क्या भाई, यहीं पर आप पाएंगे इंफॉर्मेशन लिटरेसी, ठीक है, इंफॉर्मेशन लिटरेसी। और ऐसे ही आप पाएंगे तो यहाँ पर एक और बच जाएगा दोस्तों, वो है क्या भाई, वो है इंफॉर्मेशन ट्रांसफर। चार हैं, और जैसा मैंने आपको कहा चारों से कई बार ये स्थिति होती है कि चारों से चार प्रश्न आ जाते हैं एग्जाम में, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल भाई, क्या मैसेज आ रहे हैं कि सर राजस्थान लाइब्रेरियन की वैकेंसी पाँच तारीख को प्रस्तावित है अभी फिलहाल।
आ, बिल्कुल मनोज कह रहा है हेलो फ्रेंड, बिल्कुल मनोज बुनकर, बिल्कुल भाई आपका भी स्वागत है। सर सभी पढ़ रखा है, टू मंथ मैंने क्या क्या करा, syllabus के नोट्स बना रखे हैं, तो syllabus के syllabus के नोट्स बना रखे हैं, बहुत अच्छी बात है भाई, ठीक है ना। क्या लिखा है भाई, रूपवाल करा कि एमलिस बैक डेट वाले भर सकते हैं क्या? बिल्कुल भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सर अगर इस बार कांग्रेस आ गई ना तो गवर्नमेंट वैकेंसी आ जाएगी, मतलब क्या आ जाएगी भाई, कांग्रेस की गवर्नमेंट आएगी तो क्या हो जाएगा? अगर कांग्रेस इस बार ना आई तो क्या हुआ है, आ गई ना तो गवर्नमेंट वैकेंसी आ जाएगी, बिल्कुल आ जाएगी भाई। नमस्कार सर जी, डूंगरपुर से हैं, बिल्कुल मेरे को पता है आपका रूपाल, ए, रूपलाल जी, रूपलाल भाई पता है ऐसा। कंटेंट बाय ऑटोमेशन मैनेजमेंट का पूरा कंटेंट है ऐप पर, हाँ बिल्कुल है, ऐसी बात नहीं है। उसमें भी मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा अभी, जैसे मैं बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है वो आप ऐसे भी तैयार कर सकते हैं जो आपने शॉर्टकट बनाए। सर syllabus का पूरा परफॉर्मा बता दीजिए, बिल्कुल बता देंगे, अभी निकाल के बता देंगे थोड़ी देर में। कुछ एक साथियों के कमेंट है वो मैं देख लेता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, जैसा मैंने आपको कहा कि अपन तीन यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहते हैं तो लगातार बातचीत करेंगे तो वहाँ अपन पाएंगे, बिल्कुल ठीक है ना। हाँ कंटेंट में बहुत सारी चीज़ें हैं, उसके बारे में बातचीत करेंगे। जैसा मैंने आपको कहा कि इंफॉर्मेशन सोसाइटी एक, आप इनको सर्च कीजिएगा, information retrieval, literacy, information transfer. मैंने कई बार बोला है कि ये ये प्रश्न डीडीएलजे है, ऐसे मानिएगा, ठीक है ना। ये डीडीएलजे है मतलब दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे वैसा है, यानी आप ये मानिए हर एग्जाम में पूछा जा रहा है इंफॉर्मेशन लिटरेसी, तो वहां भी पूछा जा सकता है। लास्ट टू मंथ की प्लानिंग कैसे करें, लास्ट टू मंथ की प्लानिंग वही है जो पहले आपको आता है उसको आप सुरक्षित रखिए, एक बात, ठीक है। दूसरी बात, आप इसके साथ साथ में, सर आप हिंदी से पढ़ते हैं, सर आप हिंदी से पढ़ाते हैं, हाँ हिंदी पढ़ाते हैं, ऐसी बात नहीं। क्या है सर इसमें कट ऑफ कितनी जा सकती है? पेपर का लेवल पे डिपेंड करता है भाई मनोज, बात ये है, है ना, पेपर के लेवल पे डिपेंड करता है बेटा, ऐसे मान लीजिएगा। दो महीने की तैयारी में आपको बताता हूँ, जो आपको याद है उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो आपको नहीं आता है उसको आप पढ़िए, जो आपको आता है उसको आप सेफ रखिए। जैसे प्रश्न बना लीजिए, जैसे ऐसा प्रश्न आया उसका एक तरीका बना लीजिए। आजकल जैसे मेरे पास भी कई साथियों के जवाब आते हैं कि सर कुछ यूट्यूब चैनल पे आपकी कॉपी होती है तो होती है तो होती है, देखो उस वो कॉपी करने वाला अपना काम कर रहा है, मैं मेरा काम कर रहा हूँ। देखो जैसे यहाँ पर चार तो हैं ही, अब इससे थोड़ा सा मॉडरेट कर देते हैं, थोड़ा सा आधुनिक कर देते हैं। तो जैसे एक यहाँ सब बन गया, यहाँ एक और बन जाएगा, वो बन जाएगा इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री, ठीक है ना, वो यहाँ बन जाएगा क्या, इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री। ये प्रश्न आजकल एग्जाम में आने लगे हैं भाई, ठीक है ना। यानी पहले चार थे, एक दो तीन और चार और चार थे, आजकल एक और जुड़ गया पांच। एक तरीका आपको यहां से क्या रखना है, बस याद रखना है, ठीक है ना। तो कहने का मेरा तात्पर्य यह है दोस्तों कि आप पहले चांस में आप अगर नेट क्रैक करना चाहते हैं तो आपको ऐसे फंडामेंटल्स आपको तैयार करने पड़ेंगे, ऐसे प्रिंसिपल्स आपको तैयार करने पड़ेंगे जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी इंपॉर्टेंस ही हो। और आप ओल्ड पेपर्स को जाइए, जैसे ओल्ड पेपर्स देखिएगा, आपको इन पांच में से कोई एक हंड्रेड एंड वन परसेंट मिल जाएगा। अभी इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री जो है वो एमपी सेट में पूछा है। लाइब्रेरी का, लाइब्रेरी का हिंदी से पढ़ाते हैं सर। सर नेट के लिए डेली क्लास अपलोड कीजिए, बिल्कुल डेली है। पंकज ऑफिशियल सर, आप नो, आपके नोट्स हैं क्या? नोट्स मिल जाएंगे, ऐसी बात नहीं है, आप हमारे से व्हाट्सएप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं, अवेलेबल हो जाएंगे। बिल्कुल भाई पंकज, कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे तो ये पांच तो है ही है, मैं तरीके आपको बता रहा हूँ, इन पांच में से कोई एक जो है वो आराम से पूछा जा सकता है एग्जाम में। कैसे पूछे जा सकते हैं, कैसे आए हैं, उसके तरीके भी मैं शामिल करता हूं। जैसे एक छोटा सा एक एग्जाम्पल मैंने बनाया है, वो देखिएगा। एग्जाम में एक प्रश्न आता है कि कौन सा शब्द जो है वो किस भाषा से बना है, ठीक है ना, कौन सा शब्द जो है वो किस भाषा से बना है, कौन सा शब्द और किस भाषा से बना है, ऐसा एक, एक प्रश्न आता है। कौन सा शब्द किस भाषा से बना है, ठीक है ना, या किस भाषा के, किस भाषा के शब्द से बना है, ऐसा एक प्रश्न आता है बार बार एग्जाम में। और मैं आपको यहाँ पर शॉर्टकट बनाता हूँ, आप उसमें से एक चीज याद कर लीजिएगा। भाई पांडे जी जुड़े अपने साथ, बिल्कुल वेरी गुड मॉर्निंग भाई पांडे जी। नोट्स मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल आपकी बात समझ गया हूं मैं। हिंदी में नोट्स मिल जाएंगे, मिल जाएंगे बेटा शशिकांत, कितनी सारी बातें लिखी हैं तब जाके एक समझ में आई है। देखो बिल्कुल प्रणाम भाई गोरी आपको भी। तो जो जो साथी जुड़े, मैं आपको एक यहाँ पर छोटा सा एग्जाम्पल करके बता रहा हूं कि कौन सी भाषा के शब्द हैं या कौन सा शब्द है वो किस भाषा के शब्द से बना है। तो एक यहाँ पर एक तरीका, जैसे मैंने यहाँ पर एक भाषा ली है ग्रीक, एक भाषा मैंने ली है दोस्तों ग्रीक, और ग्रीक में आपको याद रखना है ग्रीक भाषा से बनने वाले शब्द। तो मैंने यहाँ पर लिया ए बी सी ई और टी, ये लो हो गया काम। यानी आपको जैसे मैंने कहा ना, दुनिया में प्रत्येक आदमी जो है उसके पास में एक यूनिक आइडेंटिफाई है अपने आप की। कहते हैं ना, आपने पढ़ा इस व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में कि, आ, कि दुनिया में भगवान जो बनाता है सारी चीजें अपने आप में यूनिक है। भगवान कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता, सबकी अपनी अपनी क्या है, खास बातें हैं, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर एक शॉर्टकट बनाया है, शॉर्टकट बनाया ए बी सी ई और टी, ये सारे शब्द जो हैं वो किस भाषा से बने हैं, वो ग्रीक भाषा से बने हैं। तो अब आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ए से आपको ध्यान में रखना है ऑटोमेशन, ए से आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान में रखना है ऑटोमेशन। ये ऑटोमेशन शब्द आप कमेंट कर सकते हैं, अगर कुछ साथी हमारे साथ जुड़े हैं तो वो हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि ऑटोमेशन शब्द पहली बार देने वाला व्यक्ति कौन था, ऐसा आप हमें बता सकते हैं, ठीक है ना। ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, बी से, बी से आपको ध्यान में रखना है बिब्लियोग्राफी, बी से आपको ध्यान में रखना है क्या, बिब्लियोग्राफी। ऐसे शॉर्टकट आप कहीं और जगह नहीं मिलेंगे। देखो आपको और किसी आप जगह जाइएगा, यूट्यूब चैनल पे जाइएगा, छाप के लाएंगे पहले से ही ऐसे छपे छपाए हैं, और छपे छपाए जो है वो आपको आएंगे, बांचेंगे, चले जाएंगे। हमारा काम वैसा नहीं, हमने बाकायदा कहा ना आपको शॉर्टकट तरीके बनाएंगे जो आपके दिमाग पे इफेक्ट करें, ऐसा सीन हम लोग आप लोगों के लिए डालते हैं, ठीक है ना। ऑथेंटिक कंटेंट के जैसा स्वरूप आप लोगों के लिए डालते हैं। तो ए में ऑटोमेशन, बी में बिब्लियोग्राफी, सी में है वो है क्या भाई, सी में है कैटालॉगिंग, ठीक है ना। सी में जो है वो है क्या भाई, कैटालॉगिंग। ए बी सी हो गया अपना, क्या हो गया दोस्तों, ए बी सी है वो अपना हो गया है। बिल्कुल जो जो साथी जुड़े हैं एक बार लाइक एंड शेयर कीजिएगा। जैसा मैंने आपको कहा कि आप जितना इस चीज़ को फैलाएंगे दुनिया को पता चलेगा। ऐसा सर यूट्यूब में सर क्लास कितने टाइम से चलती है? बहुत टाइम से चलती है भाई। राजीव विष्णु है कि क्या करवा रहे हो? <laughs> वेरी गुड मॉर्निंग राज, बता रहे हैं राजीव कि ugc net जो है वो आप फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे करें, पहले चांस में आप कैसे नेट Qualify हो जाएं, वो अपन बता रहे हैं। एक तरीका बता रहा हूं और मैं कोई बड़ी बला नहीं है, देखो आप भी मेरे जैसे ही हैं, ऐसे मानिएगा, बस आइएगा। देखो ए बी सी को लिया, फिर अपन लेते हैं ई को, और ई में लेते हैं क्या भाई, ई में लेते हैं इंसाइक्लोपीडिया, ठीक है ना। ई में लेते हैं क्या भाई, इंसाइक्लोपीडिया। और एक बचा है टी, टी में आइएगा और टी में एक शब्द ले लेते हैं अपन जो आप भी जानते होंगे, अगर आप जानते हैं तो आप हमें क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। एक शब्द ले लेते हैं क्या भाई, एक शब्द ले लेते हैं थिसोरस, ठीक है। शब्द ले लेते हैं क्या भाई, कौन सा, थिसोरस। पहली बात आपको ध्यान में रखना है, ये सभी शब्द किस भाषा से बने हैं, तो याद रखिएगा ये ग्रीक भाषा से बने हैं। किस भाषा से बने हैं भाई, तो आप याद रखिएगा ग्रीक भाषा से बने हैं, ठीक है ना। इंसाइक्लोपीडिया याद रखिएगा, इंसाइक्लोपीडिया अच्छे से ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। थिसोरस ये सारे के सारे किससे बने हैं, ये ग्रीक भाषा से बने हैं, ठीक है ना। अब ग्रीक भाषा का कौन सा शब्द जो है वो कौन से से बना है वो आपको ध्यान में रखना है, है ना। ग्रीक से आपको ध्यान में रखना है। ऑटो, ऑटोमेशन है, उसकी बात करेंगे तो ये बना है ऑटोमोन से, ठीक है ना, याद रखिएगा। ये बना है किससे भाई, ऑटोमोन शब्द है कौन सी भाषा का दोस्तों, तो याद रखिएगा ऑटोमोन है वो है किस भाषा का, ग्रीक भाषा का। ऐसे ही बिब्लियोग्राफी, तो आप याद रखिएगा दोस्तों बिब्लियोग्राफी बना है बिब्लियोन से। किससे बना है भाई, बिब्लियोन से बना है। बिब्लियोन जो है वो क्या है भाई, ऑटोबायोग्राफी बना है। ऐसे ही कैटालॉगिंग है, तो कैटालॉगिंग को आप आओ, दो शब्द हैं, केटा प्लस लोगोस, ठीक है ना, याद रखिएगा केटा प्लस लोगोस, दो आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। ऐसे आ जाओ इंसाइक्लोपीडिया, ये थोड़ा सा टिपिकल काम है दोस्तों, ठीक है ना। इनसाइक्लोपीडिया अच्छी ट्रिक है, देखो मैंने आपको कहा ना एबीसीईटी आपको ध्यान में रखना है, और एबीसीईटी अगर आप ध्यान में रख लिए तो आपका काम क्या है दोस्तों, आसान हो जाएगा। ये इनसाइक्लोपीडिया जो है वो जरूर थोड़ा सा टिपिकल है, ठीक है ना। सर कितनी बजे से क्लास लगी? क्लास जैसा मैंने आपको कहा Future Librarian एप्लीकेशन पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है ना। बिब्लियोग्राफी दो वर्ड है ना, बिल्कुल बिब्लियोन से बना है, पहला आप ध्यान में रखिएगा, बिल्कुल बिल्कुल पहला बिब्लियोन से बना है वो आपको ध्यान में रखिएगा। यहां पर अपन आते हैं ग्रीक भाषा में इनसाइक्लोपीडिया, और इनसाइक्लोपीडिया में वैसा ही है, बस के वाई जो है उसके बाद में आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। यहां पर सी की जगह क्या बन जाएगा, सी की जगह क्या बन जाएगा भाई, के एल ओ बन जाएगा। यानी ये स्वरूप तो इनसाइक्लोपीडिया का ही है, बस आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है ना। बिब्लियोन प्लस ग्राफिक, यहां पर आपको ध्यान रखना है बिब्लियोन शब्द जो है वो ग्रीक भाषा का है। बिब्लियोन जो है वो किस भाषा का है भाई, तो वो ग्रीक भाषा का है, ये आपको ध्यान में रखना है। ऐसे ही आप तिसोरस में आएंगे तो तिसोरस भी आप ध्यान में रखिएगा, इस शब्द को भी आप ध्यान में रखिएगा। जैसा दो के साथ तो स्वरूप जुड़ा है ही, यानी दैत तो जुड़ा है ही है, साथ ही साथ उसमें आप आइएगा जो रस था ना, रस था उसको आप रोस कर दीजिएगा, जो रस था उसको आप क्या कर दीजिएगा, उसको आप रोस कर दीजिएगा। ये लो, ये पांच शब्द जो है वो किस से मिलकर बने हैं भाई, ये पांच जो हैं वो ग्रीक भाषा से बने हैं। अब आप सोच रहे हो कि ये आप क्या बताने लग गए, एक प्रश्न हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है दोस्तों वो नेट के पेपर में आ जाएगा। एक प्रश्न जो है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है वो किस में आ जाएगा दोस्तों, नेट के पेपर में आ जाएगा। जैसा आप जानते हैं, अगर आप ढंग से यहां से पढ़ते हैं तो आराम से ये मान के चलिएगा कि एक का काम हो जाएगा। अब जैसा मैंने आपको बोला ना कि मेरे पास भी आते हैं लोग, स्क्रीनशॉट डाल के भेजते हैं कि फला फला जगह से कॉपी हो रही है, तो कॉपी वो वहां पर छपे हुए हैं, वहां पर टाइप किए हुए हैं, हमारे यहाँ टाइप नहीं है। देखो हमारे यहाँ क्या नहीं है दोस्तों, टाइप नहीं है। यहाँ पर बाकायदा एक ट्रिक है, ट्रिक है ए बी सी ई टी, और A B C E T जो है वो हमने खुद बनाया, वो किसी किताब में नहीं है। आप ऐसे सोचते हैं कि वो आपको किसी किताब में मिलेगा, बिल्कुल ही नहीं है, किसी किताब में नहीं है, वो केवल हमारे द्वारा बनाई गई एक ट्रिक है। वो पांच को हमने लिया है एक बार, और ये पांच वो पांच हैं जो आप ये मान के चलिए जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है ना, या जो एग्जाम में जिनको पहले पूछा गया है, ऐसे पांच को ही हमने क्या किया है यहाँ पर शामिल किया है। हालांकि यहां से और भी शब्दों को अपन ले सकते हैं, लेकिन पांच महत्वपूर्ण है।
ये पांच क्या है दोस्तों, ये पांच महत्वपूर्ण है। फिलहाल ये किसी बुक में है नहीं, जैसा मैंने आपको कहा, ठीक है ना, ये किसी बुक में है नहीं, ये आपको ध्यान में रखना। ऐसे ही आप ध्यान में रखेंगे, जैसे यहां पर अपन ने लिया है ग्रीक को, ऐसे यहां पर आप लीजिए किस भाषा को, ऐसे ही आप लीजिए यहां पर लैटिन भाषा को, ठीक है ना। कौन सी भाषा को लीजिए दोस्तों, लैटिन भाषा को। और लैटिन भाषा में भी आप यहां से एक शॉर्टकट आप तैयार कीजिए, महत्वपूर्ण शॉर्टकट है, किस तरीके से है वो आपको पता चलेगा, ठीक है ना। सुमन जी, सुमेर सर की क्लास होती है क्या? बिल्कुल आप अच्छे से देख लीजिए भाई, ठीक है ना, आप अच्छे से देखिए आपको पता चलेगा। ये सीबीटीए भी हो सकता है भाई, सीबीटीए भी ट्रिक हो सकती है बिल्कुल। अपन ने इसको याद कैसे रहे अपने, वो वहां पर अपन बातचीत कर रहे हैं, ठीक है ना। आ, याद कहाँ रहे वो अपन क्या करें, यहाँ पर बातचीत करें। बात यहाँ पर ए बी सी ई और टी को हमने शामिल किया। लैटिन का भी आप कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, तो लैटिन भाषा भी आप तैयार कर सकते हैं। लैटिन में आए तो एक तो ट्रिपल सी आपको ध्यान में रखना है, इसके अलावा डी ध्यान में रखना है, एक जी ध्यान में रखना है, ठीक है ना। यानी ट्रिपल सी डी जी आपको एक तो ये ध्यान में रखना है, और इसके अलावा दो छोटे छोटे शब्द आपको ध्यान में रखने हैं, एक आई और एक एल। पूरे लैटिन भाषा के शब्द आ जाएंगे। ट्रिक है ग्रीक भाषा सीबीटी एग्जाम ग्रेड से। ये अलग अलग लोगों की अलग अलग धारणाएं हैं। देखो अपन ने उसको बनाया एबीसी है और एबीसी ज्यादा अच्छी है, ठीक है ना, एबीसी ईटी ज्यादा अच्छी है, ज्यादा उसके अकॉर्डिंग ज्यादा अच्छी है, तो ये आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। देखो है ना, बिल्कुल बिल्कुल वो अलग अलग लोगों की अलग अलग भाषाएं हैं। हमने इसको अकॉर्डिंग टू अल्फाबेट बनाया, अकॉर्डिंग टू अल्फाबेट आप ज़्यादा पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा याद होगी, ठीक है ना। तो सब लोगों की अलग अलग चीज़ें, कौन किस तरीके से ध्यान में रखता है। हम तो वो ने जो बीच में आपको शामिल किया कि बस खाली क्या होना चाहिए, हार्ड वर्क होना चाहिए, ऐसे नहीं वो बोर्ड पे छपा है और छपे हुए को अपन आए पढ़ दिए चले गए, वैसा सीन नहीं है देखो, ठीक है ना। तो आते हैं देखो दोबारा बातचीत करते हैं इसी टॉपिक के साथ में। यहाँ भी आपको लैटिन भाषा के साथ में कुछ चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है ना, कैसे ध्यान में रखनी है वो देखिएगा। यहां पर अपन ने लिया है किसको, triple C D G I, I L को। यहां पर अभी सी सी से तीन लिया है अपन ने, सी सी से तीन लिया है, एक सी है क्लासिफिकेशन, एक सी है क्लासिफिकेशन, याद रखिएगा, ठीक है, एक सी है क्लासिफिकेशन और एक सी जो है वो है कम्युनिकेशन, एक सी जो है वो है क्या भाई, कम्युनिकेशन। और ये कम्युनिकेशन जो है ये अभी एमपी सेट में आया है, ठीक है ना। ये कम्युनिकेशन जो है ये किस में आया है भाई, ये एमपी सेट में आया है, ये आप ध्यान रखिएगा। और शब्द से बना है किस से भाई, कम्युनिकेर से, ठीक है, याद रखिएगा। किस से बना है भाई, तो याद रखिएगा कम्युनिकेर से बना है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है ना।
ये एग्जाम में क्या है पहले पूछा गया है, तो ये आपको क्या रखना है, यहाँ से ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने आपको कहा कि ये किसी बुक में नहीं मिलेंगे आपको, ये आपको खुद को ही क्या करने पड़ेंगे, तैयार करने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो पहला तो आपको यही ध्यान में रखना है कि क्लासिफिकेशन, इसके अलावा कम्युनिकेशन, और एक साधारण सा अपन ने शामिल किया है कंप्यूटर को, एक साधारण सा अपन ने शामिल किया है किसको भाई, कंप्यूटर को, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ऐसे डी से अपन ने तैयार किया है डिक्शनरी को, ठीक है ना, डी से अपन ने तैयार किया है किसको भाई, डिक्शनरी को। ऐसे ही यहाँ पर जी से अपन ने तैयार किया है ग्लोसरी को, ठीक है ना, याद रखिएगा ये भी यहाँ से एक महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसके अलावा अपन ने एक आई लिया है और एक लिया है एल। एल वाला जो है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, वो भी बार बार पूछा जा रहा है लाइब्रेरी शब्द, ठीक है ना, वो भी क्या पूछा जा रहा है, लाइब्रेरी शब्द है। सीजीएल पास करके सीआईडी बना हो सकता है भाई, ऐसा भी हो सकता है। फिलहाल जैसा मैंने आपको कहा ट्रिक है एक ऐसी जो आपको है वो ध्यान में रखनी है। इसके अलावा एक आपको ध्यान में रखना है इंडेक्स को। अब यहाँ से कई बार क्या होता है कि ट्रिक अपन जो बनाते हैं उसमें अपन खुद को वो ध्यान में नहीं रहता है, तो अपने साथ क्या होती है, समस्याएं हो जाती हैं बस, ठीक है ना। कई बार अपन उन्हीं चक्रव्यूह में शामिल हो जाते हैं जहां से आपको ध्यान में रखना है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। जी को अपन ने शामिल किया है, बिल्कुल हाँ हाँ, जो जो आप कमेंट कर रहे हैं सारे के सारे मुझे दिखाई पड़ रहे हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल। इस तरीके से भी आप तैयार कर सकते हैं। जैसा क्लासिफिकेशन में आइएगा तो क्लासेस है, क्लासिफिकेशन में आइएगा तो क्या है, शब्द है क्लासेस। ऐसे ही आप कंप्यूटर में आइएगा तो लैटिन में तो पूरा कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर ही है। इसके साथ में एक शब्द है कंप्यूट, एक शब्द है क्या भाई, कंप्यूट किस लैंग्वेज में, तो आप याद रखिएगा इंग्लिश लैंग्वेज में, ये भी आप क्या रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ऐसे ही है डिक्शनरी, डिक्शनरी का पूछा गया है, ठीक है ना। दो चैनल पे क्लास हो रही है ना जी आपकी, दो पे नहीं तीन पे हो रही है भाई पांडे जी, ठीक है ना, दो पे नहीं कितने पे हो रही है, तीन पे हो रही है, तो वो भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। कंप्यूटर बना है इंग्लिश वाला, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तीन चैनल पे है लगातार, जहां जहां से आप देख रहे हैं वहां वहां से आपको फायदा हो रहा है। वैसे आप सबकी देखते हैं, देखो जो जो जिस जिसकी देखता है वो सारे सीन आते हैं, क्योंकि आप ही के वो कमेंट्स के माध्यम से मैंने यहाँ देखा है, तो आते हैं। देखो नई चीजें आए हमारे, वैसे कोई हमारी प्रवृत्ति ईर्ष्यालु नहीं है, हमने तो पहले भी कहा है कि ना किसी से ईर्ष्या और ना किसी से होड़, मेरी अपनी है मंजिल और अपनी है दौड़। तो हमारी दौड़ जो है वो अपने आप से है, किसी दूसरे से नहीं है। तो आ जाते हैं डिक्शनरी में आइएगा, डिक्स्टोरियम में आ जाइएगा भाई, क्या किसके साथ में है, तो डिक्स्टोरियम से जो बना है, जैसा अपन बातचीत करेंगे आगे, ठीक है ना, डिक्स्टोरियम के साथ में जो चीजें बनी है उन्हीं की अपन क्या करें, बातचीत करें। हाँ बिल्कुल, तीन चैनल पे एक साथ होती है।
ठीक है ना। तीन चैनल पे एक साथ होती है लगातार, आप देख सकते हैं अभी भी डाल के, ठीक है ना, अभी भी आप देख सकते हैं। कल यूट्यूब में क्लास आएगी, बिल्कुल आएगी, ऐसी बात नहीं है, ठीक है ना। दो पे नहीं, सात में तीन है, ऐसे मानिएगा। रेफरेंस वर्ड संस्कृत लैंग्वेज, बिल्कुल हो सकता है भाई, रेफरेंस भी हो सकता है, संदर्भ सेवा भी हो सकती है यहाँ पर, ठीक है ना। तो सब अलग अलग चीज़ें हैं, सबको आपको थोड़ा थोड़ा भी आपने पढ़ा तो आप आसानी से आपका लाइब्रेरी साइंस का जो नॉलेज है वो बड़ा अच्छा हो जाएगा, ठीक है ना। ये भी आपको यहाँ से क्या रखना है, ध्यान में रखना है। ये ग्लोसरियम शब्द से क्या है दोस्तों बना हुआ है। ग्लोसरियम शब्द जो है वो किस भाषा का है, तो वो भी लैटिन भाषा का है, ठीक है। एक इंफॉर्मेशन को भी ले सकते हैं, बिल्कुल भाई ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो जो जो चीजें जहां जहां से जुड़ी है वो सारी की सारी आपको ध्यान में रखनी है। इंडेक्स को लीजिएगा इंडिकेयर, मुझे तो क्या हो रहा है एक पे ही दिख रहा है, आप एक पे दिख रहा है, आप Ramakant Sir पे भी आइए वही क्लास <laughs> दिखेगी आपको यहाँ से भी। Future Librarian के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पे आए वहां भी आपको यही दिखेगी, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी, जैसे मैंने कहा, आपको कहा कि तीन यूट्यूब चैनल पर आप आइए, तीन पे लगातार आपको दिखेंगे। ऐसे ही आप आइएगा इंडिकेटर में, ठीक है, इंडिकेटर में आइएगा। इंडिकेटर क्या है भाई, इंडिकेटर जो शब्द है वो कौन सी है, तो उससे इंडेक्स बना है और एक बना है लाइब्रेरी, तो ये बना है किससे भाई, लाइबर से बना है। कुछ जगह लिखा रहेगा लिब्रा, लिब्रा कौन सी भाषा है, तो लिब्रा जो है वो फ्रेंच है, ठीक है ना, याद रखिएगा लिब्रा जो है वो कौन सी है भाई, तो वो फ्रेंच है। तो यहाँ पर मेरा बताने का मकसद जो है वो अभी आपको ध्यान में रखना है। इंफॉर्मेशन वे जो शब्द है उसके बारे में भी अपन बातचीत करेंगे। देखो तो जो बताने का मेरा उद्देश्य है ये केवल एक ही है। कुछ लोग भर्ती के नाम पर कोर्स बेचकर गायब हो गए जी। अब हो सकता है भाई जैसा जिस जिसका जैसा जैसा सीन है वैसा वैसा करता है। वैसे वो ऊपर वाला जो भगवान है वो सब कैमरा लगा के रखता है, देखो, ठीक है ना। अपन जिस रूपरेखा से चले थे उसके दिग्दर्शन में करवा देता हूँ। अपना उद्देश्य है कि आप इस पार कैसे करें नेट Qualify, ठीक है ना। इस बार आप ugc net कैसे करें करें वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। नेट कैसे ध्यान में करेंगे वो आपको यहाँ से ध्यान रखना है कि कैसे आप पास करेंगे। इस बार जो पेपर होना है उस पेपर में 6 दिसंबर से लेकर जो पेपर होना है 6 से लेकर 22 के बीच में कभी भी एक, एक फिक्स डेट में होना है। यानी ये आप मान के चलिए कि ये लगभग अपना वाला नंबर जो है लाइब्रेरी साइंस का नंबर जो है वो 15 दिसंबर के आसपास आ जाएगा, ठीक है ना। लाइब्रेरी साइंस का जो पेपर है वो कब आ जाएगा, वो 15 दिसंबर के आसपास, यानी अपना जो एग्जाम शेड्यूल है वो 15 दिसंबर के आसपास होगा, 15 2023, याद रखिएगा 15 दिसंबर 2023 के आसपास अपना जो एग्जाम जो है उसके होने का क्या है भाई चांस है। तो उस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पे आपको फोकस करना है। इस दिन से बात करेंगे तो 15 डेज आपके पास में यहाँ है, इसके अलावा 30 30 डेज आपको दो यहाँ मिल जाएंगे। तो लगभग आप ये मान के चलिए कि आपके पास में 75 डेज है और 75 डेज में आप अपनी इस तैयारी को कहाँ तक करते हैं, ठीक है ना।
भर दिया मैंने तो फॉर्म सर, बहुत अच्छी बात है, देखो फॉर्म भर दिया, आप उस फॉर्म के अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। इस बार का जो पेपर होगा विंटर का पेपर होगा, आपको ध्यान में रखना है। समर और विंटर दो ही पेपर होते हैं साल में, तो ये जो पेपर है ये हार्ड होगा इस पेपर की तुलना में, ठीक है ना, याद रखिएगा। ये पार्ट इजी रहेगा समर वाला, ये क्या रहेगा, ये हार्ड रहेगा, ठीक है। अब यहां पर आप जैसे अभी एक साथी का जवाब आया था, मैसेज आया था, सॉरी सर ये मार्च का एग्जाम बिल्कुल होगा तो बताएंगे, ये आप समझ गए होंगे। इस वाले <laughs> मामले में आप याद रखिएगा, यहां पर मेरिट जो है वो कैटेगरी में हाईएस्ट मेरिट 55% परसेंटेज रहेगी। हाईएस्ट मेरिट जो है वो क्या रहेगी, 55 रहेगी। पांडे जी की रामलीला थोड़ी अलग है, देखो यहाँ पर सर जी फर्स्ट पेपर के लिए कौन सी बुक लाएं, sir IIT Kanpur library exam pattern और syllabus क्या है, एक वीडियो बनाए, बिल्कुल बनाएंगे, उसके बारे में बातचीत करेंगे, आर के सोरान करेंगे फर्स्ट पेपर के लिए। फर्स्ट पेपर के लिए बहुत सारी बुक्स आती है मार्केट में, आप गूगल पे आइएगा वहां पर आपको मिल जाएंगी। नीरज कह रहा है ई एम आर एस का पेपर कब तक होगा, आने वाले टाइम में देखो अभी ई एम आर एस की 11 अक्टूबर को सुनवाई होगी, उसके बाद पता चलेगा, ठीक है ना। तो कई के साथ में अलग अलग सीन है, देखो अपन पढ़ाई पे फोकस करते हैं, वो एक वो एक कहावत है ना, वो आप यूट्यूब पे है, सार्वजनिक मीडिया पे है तो बोल नहीं सकते। आप अपने अपनी चीजों पर फोकस कीजिए। ग्रेड थर्ड में भी आप आएंगे, ग्रेड थर्ड में 3600 ग्रेड पे की नौकरी होती है दोस्तों, 3600 जीपी की नौकरी है, तो आगे भी कॉलेज LIBRARIAN आ रहा है तो 6000 जीपी है। तो जरूरी नहीं कि आप यहाँ नहीं लग पाए तो यहाँ भी आप नहीं लग पाएंगे, या यहाँ आप मेहनत नहीं करेंगे, क्या पता यहाँ आपके भाग्य में लिखा नहीं हो, ये आपके भाग्य में लिखा हो। तो सबका सीन अलग अलग होता है, देखो सबके बारे में अलग अलग धारणाएं होती हैं। आप मेहनत कीजिए, मेहनत आप करेंगे, आपके कर्म अच्छे हैं तो नो डाउट आपको और भी बहुत सारी चीजें जो हैं वो आपको अच्छी लगेंगी, ठीक है ना। हाँ मैं इधर करता हूँ, वो फला करता है, वो नहाता नहीं है, धोता नहीं है, पता नहीं खाता नहीं है, पीता नहीं है, चलता नहीं है, उठता नहीं है, बैठता नहीं है, ये मानव की प्रवृत्ति है। अपने हिंदुस्तान में तो सीन ही ऐसा ही है, आप सांप बेचने का धंधा भी शुरू करेंगे ना तो लोग खरीद लेंगे कि बोले ले ले, बोले क्या करेगा, बोले पड़ोसी के घर छोड़ देंगे। तो अपने ऐसी प्रवृत्ति के इंसान है, इसलिए अपने को इन चीजों से दूर रहना चाहिए। अगर आप इनसे दूर रहते हैं तो नो डाउट आप आराम से क्या है, आराम से आप अच्छे सीन के साथ शामिल हो जाएंगे, ठीक है ना। आरपीएससी सेकंड ग्रेड बयालीस सौ ग्रेड पे है, छियालीस सौ नहीं है भैया ना, बयालीस सौ ही है, याद रखिएगा। क्या है भाई, बयालीस सौ ग्रेड पे ही है सेकंड ग्रेड। हाँ वो छियालीस सौ जो है वो डीएसएसबी और ईएमआरएस जो है वो क्या है भाई, वो छियालीस सौ है, याद रखिएगा। ईएमआरएस है, केवीएस है, डीएसएसबी है, ये सारे कितने ग्रेड पे हैं, ये छियालीस सौ है। यहाँ का प्रोबेशन का सीन भी कोई ज्यादा कुछ बड़ा नहीं होता है, है ना। तो अलग अलग लोगों की क्या है, देखो अलग अलग धारणाएं हैं। कईयों को किस चीज में खुशी मिलती है, कईयों को किस चीज में खुशी मिलती है। कई पानी पी के भी आदमी खुश रहता है, कुछ ऐसे दारू पी के भी सुकून नहीं मिल पाता है। तो सबकी अलग अलग चीजें हैं, जितने कम ख्वाब होंगे, सब बोलते हैं ना कि सामान जितना कम होगा सफर उतना ही आसान होगा। तो सबकी अलग अलग चीजें, कोई क्या चाहता है कोई क्या चाहता है, ठीक है ना। सर UGC NET paper one और पेपर दोनों के लिए नोट्स हैं क्या? पेपर टू के मिलेंगे भैया, वन के नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो मेरा उद्देश्य आपको बताने का, आप 55 से ज्यादा परसेंट नहीं रहेगा मेरिट किसी भी कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी का मैं आपको बता रहा हूं, इससे ज्यादा नहीं रहेगा क्योंकि पेपर का लेवल हार्ड आएगा। और इस हार्ड पेपर के लिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है छोटा सा कि आप जैसे तैयारी कर सकते हैं किसकी, आप यूनिट वन में इंफॉर्मेशन सोसाइटी को, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल को, इंफॉर्मेशन लिटरेसी को, इंफॉर्मेशन ट्रांसफर को या इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री जो है ये क्या होती है उनको भी आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। सर प्लीज डेली क्लास लेकर आओ, बिल्कुल कोशिश करते हैं, देखो हम लोग कोशिश करते हैं कि डेली क्लास लेके आए तो प्रयास हमारा सार्थक है। हमारा जैसे मैंने कहा ना, हमारी ईर्ष्यालु प्रवृत्ति नहीं और हमारे पास ईर्ष्यालु ऑडियंस भी नहीं है, ऐसे मानिएगा, ठीक है ना। हम वो कुकुरमुता नहीं है, थोड़े समय के लिए उगेर फिर बागेर, छुई मुई के पेड़ नहीं है कि कोई तर्ज नहीं दिखाएगा तो मुरझा के <laughs> समाप्त हो जाएंगे, ऐसा सीन नहीं है देखो, ठीक है ना। तो इनमें से आप तैयार कर सकते हैं। ये यूनिट वन का मामला है। साथ ही साथ आप आएंगे तो आप, जैसे मैंने आपको एक तरीका बताया केवल ग्रीक भाषा के कुछ शब्दों, हालांकि आपके पास भी अच्छी ट्रिक है, आप तैयार कर सकते हैं नो डाउट। मेरे दिमाग में A B C E T अच्छा लगता है मेरे को, तो A B C E T मैं तैयार कर लेता हूँ। और भी साथियों ने जो भेजी है यहाँ पर, जो भी आपने तैयारियां बताई हैं, जो भी आपने शॉर्टकट बताए, वो भी अच्छी बात है, मैं कतई उसमें कोई मेरा ओपिनियन नहीं रहेगा, लेकिन जिसके जो याद रहता है वो उसी तरीके से तैयार करता है। ऐसे ही आप ग्रीक भाषा के शब्दों को तैयार कीजिएगा। साथ ही और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे और भी बहुत सारी चीजों में आप आइए, एक आइएगा रिसोर्स शेयरिंग पर, एक शब्द है क्या दोस्तों, रिसोर्स शेयरिंग। रिसोर्स शेयरिंग में आइएगा और रिसोर्स शेयरिंग में एक शब्द बनेगा कॉन्सोर्टिया, ठीक है ना। एक शब्द बनेगा क्या मित्रों, एक शब्द बनेगा कॉन्सोर्टिया, कुछ जगह लिखा रहेगा कॉन्सोर्टियम, ठीक है ना। ये भी आपको देखना है। लाइब्रेरी साइंस तो पचपन क्वेश्चन ठीक हो जाते हैं, बट जनरल पेपर में की वजह से एक बार तीन सवाल, एक बार पांच सवाल से रह गया भैया, नील की दास्ता है, कोई नहीं, आप फिर प्रयास कीजिए। हालांकि आप कहीं देखो समस्या कहाँ है उस पर आपको फोकस करना चाहिए, आप उस पर फोकस मत कीजिए जो आपको आता है वो आपकी स्ट्रेंथ है, ताकत है। आपको जो नहीं आता है उसको आप तैयार कीजिए। जैसे मैं एक रिसोर्स शेयरिंग में एक आपको बताऊंगा, यहां से रिसोर्स शेयरिंग में कॉन्सोर्टिया एक शब्द है, यानी आप ये मानिएगा कि आधुनिक जो नेटवर्क है उसको आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पर एक बनता है, दो छोटे छोटे बताऊंगा खाली, एक ओसीएलसी को और एक आप पढ़िएगा इनफ्लिपनेट को, ठीक है ना। एक तो ओसीएलसी को और एक आप पढ़िएगा किसको, इनफ्लिपनेट को। इन दोनों को, को आप अच्छे से तैयार कीजिए। आप जो मैंने आपको बोला ना क्रैक करने वाला सीन है ना, क्रैक करने वाला सीन है। प्रणाम भाई गणेश आपको भी बेटा।
आपको क्रैक करने वाले सीन की मैं बात कर रहा हूं यहां पर ओसीएलसी और इन्फ्लिमनेट दोनों से आप एक एक तैयार कर लीजिए, दोनों से आप गारंटेड क्या कर लीजिए दोस्तों, एक एक तैयार कर लीजिए, 101% आ जाएगा। अब यहां भी वर्ल्ड केट जो है वो बार बार पूछा जा रहा है, वर्ल्ड केट जो है वो क्या है, वर्ल्ड केट किसका प्रोडक्ट है, ऐसे भी पूछा जाता है, ठीक है ना। अंशु कह रहा है कि सर हमारी लाइब्रेरी साइंस से नेट हो गई है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, आप कॉलेज लाइब्रेरियन के लिए तैयारी कर सकते हैं बेटा। तो वर्ल्ड केट क्या है पूछा गया एग्जाम में, और भी बहुत सारी चीजें जैसे इन्फ्लिमनेट से बार बार प्रश्न आते हैं, ऐसे इन्फ्लिमनेट से कि शोध शोध गंगा, शोध सिंधु, ठीक है ना, ये क्या है। आजकल इनको इनके बारे में ये पूछा जाने लग गया है कि इनका स्वरूप कैसा है। ओसीएलसी और इन्फ्लिमनेट दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दोनों से पक्के प्रश्न आते हैं। अब इसके अलावा कहां से और पूछे जा सकते हैं उसकी भी मैं थोड़ी सी रामलीला आपको दर्शाता हूं। यहां से दो चीजें आपने तैयार की है, ओसीएलसी को और इन्फ्लिमनेट को। ऐसे ही आप तीन चीजें तैयार कीजिए, जेआरएफ करना है बिल्कुल जेआरएफ कीजिए। इसके अलावा आप किस कैटेगरी का है वो भी मैं आपको, किस कैटेगरी के हैं उसका सीन भी मैं आपको बताता हूं बेटा अंशु। यानी आप अगर जनरल के हैं और जनरल में आपके पास में ईडब्ल्यूएस है तो आप वहां से ले सकते हैं एनएफईडब्ल्यूएस, हो गया जेआरएफ। ये लो, ये जेआरएफ के इक्विवेलेंट ही है, जो भी आपको फायदे चाहिए। आप अगर ओबीसी के हैं तो आपको एनएफबीसी हो गया जेआरएफ, ठीक है। अगर आप एससी के हैं तो एनएफएससी हो गया जेआरएफ। अगर आप एसटी के हैं तो यह एनएफएसटी हो गया जेआरएफ। यानी आप ये मान के चलिए कि ये भी गवर्नमेंट ने ये भी सीन वही चला रखे हैं, ये सारे इक्विवेलेंट है किसके, जेआरएफ के, सारे इक्वल है ये मान के चलिएगा। जो बेनिफिट्स आपको जेआरएफ में होने हैं वो सारे के सारे बेनिफिट्स आपको यहां हो जाएंगे, ठीक है। तो इस बात को भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। सर बिलिस किया हुआ है तो नेट का फॉर्म भर सकते हैं क्या, प्लीज रिप्लाई करें। बिल्कुल आप भर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको मास्टर्स की डिटेल लगानी पड़ेगी, वो कहाँ से लगाएं वो आपको देखना पड़ेगा भाई, ठीक है ना। नेट के लिए एमलिस होना चाहिए भाई जी, वो अलग अलग लोगों की अलग अलग बातें हैं देखो, ठीक है ना। किसके लिए क्या होना चाहिए वो थोड़ा सा दिमाग दौड़ाना पड़ता है भाई पांडे जी, यहाँ पर बस यही बात है, थोड़ा सा आपको अपना हार्ड वर्क के साथ में स्मार्ट वर्क करना पड़ता है देखो, ठीक है ना। हार्ड वर्क के साथ में आपको क्या करना पड़ेगा, स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। चलो आते हैं फिर बातचीत करेंगे। यहां पर ये चीज आपके लिए अवेलेबल है तो इसको भी आप देखिएगा। साथ ही देखो दो तीन चीजें हैं, जैसे एक एग्रिस, ठीक है, एक तो आप ध्यान में रखिएगा एग्रिस को, और एक ध्यान रखिएगा इनिस को, ठीक है, और एक ध्यान रखिएगा दोस्तों विनीति को, एक ध्यान रखिएगा किसको, विनीति को। अब एक छोटा सा नाम मैं यहां पर दर्शा देता हूं, दो प्रश्नों के साथ में मैं बातचीत करूंगा। एक तो है एटम इंडेक्स, ठीक है, एक तो है एटम इंडेक्स और एक जो है वो है रेफरिनल जुनराल, रेफरिनल जुनराल, ठीक है ना, रेफरिनल जुनराल, ये दोनों बार बार परीक्षा में पूछे गए हैं कि एटम इंडेक्स किसका प्रोडक्ट है और रेफरिनल जुनराल जो है वो किसका प्रोडक्ट है। वो अपन तो मैंने आपको कहा जिस टाइटल के साथ अपन चले थे, टाइटल का मतलब अपने को नेट कैसे करना है वो अपन ने बात की है, ठीक है ना। यहां पर अपन उसके बारे में क्या करें, बातचीत करेंगे, ठीक है ना। ग्रीन ग्लास और ये क्वेश्चन पॉइंट है, DDC, web junction, touch point, ये सारे के सारे world cat, world set, next space, first search, X zero poxy पूछा गया है पहले, बिल्कुल कनेक्शन जो है ये पूछा गया है। ये सारे के सारे किसके हैं, ये सारे के सारे जो है दोस्तों वो ओसीएलसी के हैं। सर विदाउट नेट पीएचडी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, आ, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर नेट नहीं है तो भी आप पीएचडी कर सकते हैं। पीएचडी जो है वो आपको एमलिस के बिहाफ पर मिलेगी, ठीक है ना। एमलिस में आप अगर रिजर्व कैटेगरी है तो 50% और अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी हैं तो 55% अगर आपके हैं तो आप ऑल ओवर इंडिया के लगभग 640 गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज से अगर आप पीएचडी करते हैं तो वहां पर आपको पता रहेगा कि आराम से आपको फेलोशिप भी मिलेगी। रेफरिनल जुनराल विनीति का है, राजू राजीव का जवाब है, शाबाश भाई राजीव। अंकुर कह रहा है वेरी गुड आफ्टरनून भाई अंकुर पाल, आपको भी। क्या अंकित कह रहा है बिल्कुल भाई, kind work green the library, बिल्कुल लाइब्रेरी ओसीएलसी वाइज द, बिल्कुल बहुत सारी बातें हैं सारी ओसीएलसी के साथ जुड़ी। मेरा बताने का मतलब दोनों से एक पक्का प्रश्न आने के क्या रहेंगे चांस जो है वो हंड्रेड परसेंट रहेंगे। यहाँ भी बहुत सारी चीजें हैं, यहाँ भी बहुत सारी चीजें आपको तैयार करनी पड़ेंगी। दोनों प्रश्न आ सकते हैं, दोनों एक साथ एक एक हो गए हैं, दोनों क्या हो गए हैं, एक साथ एक एक हो गए, ये आपको ध्यान में रखना है। यानी मैंने आपको पहले भी ऐसा बताया है, कॉलेज लाइब्रेरी में जीआरए हट सकता है, बिल्कुल हट सकता है भाई निकुंज, कोई समस्या नहीं है, हंड्रेड परसेंट चांस है हटने के। तो जैसा मैंने आपको यहाँ बताया कि जो चीजें तैयार अच्छे से आप तैयार करेंगे तो वो बिल्कुल आपको तैयार रहेगी। पहले चांस में अपन नेट करना चाहते हैं तो उसके लिए पढ़ना तो आपको पड़ेगा ही। तो तीन अपन ने शामिल किए, एग्री, सीनिस और विनीति, तीनों से एक एक पर्सन बनने के क्या रहेंगे, चांसेज रहेंगे। ऐसे ही आप आइएगा, ऐसे ही आप आइएगा और चीजों के साथ में। विनीति उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ है, एटम इंडेक्स जो है वो इनिस का प्रोडक्ट है, बिल्कुल इनिस का प्रोडक्ट है भाई। और इनिस जो है वो कहाँ इसका मुख्यालय है, ऐसा अभी पूछा गया बार्क में, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का लाइब्रेरियन का एग्जाम हुआ, असिस्टेंट लाइब्रेरियन का, और आप में से ही अपने साथ जुड़ी है शायद अभी, आ, उनका सिलेक्शन हुआ था जो आगरा यूनिवर्सिटी में, नाम तो मैं अभी शायद नहीं जान नहीं पा रहा हूँ, भूल गया हूँ, अदरवाइज उनका भी फिलहाल वहाँ पर क्या है सिलेक्शन हुआ है। तो मेरा बताने का उद्देश्य आप समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों कि आप में से ही वो साथी हैं जो 3600 ग्रेड पे पे नहीं बल्कि 6000 ग्रेड पे पे वो जाने का क्या कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं। तो एटम इंडेक्स को ध्यान रखिएगा, विनीति को आप ध्यान में रखिएगा, साथ ही विनीति से जुड़ी हुई और भी जो बातें हैं उनको आप ध्यान में रखिएगा। और यहाँ से क्या कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं उसका भी मैं आपको दिग्दर्शन करवाता हूँ। जैसे अपने यहाँ पर आएंगे पब्लिक लाइब्रेरीज की ओर, तो एक बनेगा यूनेस्को, ठीक है, एक बनेगा ट्रिपल आर एल एफ, ठीक है, UNESCO triple R L F, और एक बनेगा क्या भाई, एक बनेगा इफ्ला। आराम से गारंटेड एक प्रश्न आ जाएगा, ठीक है ना, आराम से गारंटेड क्या है दोस्तों, एक प्रश्न आ जाएगा। वियना में 1970 से है भाई, इनिस का मुख्यालय, ये आप यहाँ से क्या रख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। और कहाँ कहाँ कैसे कैसे है, बिल्कुल वियना में है। राजीव का भी जवाब आ रहा है, शाबाश भाई, राजीव की तैयारी भी इन दिनों अपने साथ अच्छी है। ये तीनों ऐसे हैं कि तीनों के साथ एक प्रश्न आ जाएगा। उसका भी मैंने आपको लाइब्रेरी असिस्टेंट के पेपर में बताया था कि यहां पर था पब्लिक लाइब्रेरी के लिए पब्लिक लाइब्रेरी मॉडल, ठीक है, एक पुस्तक थी पब्लिक लाइब्रेरी मॉडल, और पब्लिक लाइब्रेरी मॉडल जो है उसमें भी नेपाल, श्रीलंका और यूएसए, इंडिया, ठीक है ना, नेपाल, श्रीलंका और यूएसए, याद रखिएगा, श्रीलंका और क्या भाई यूएसए, इसके ऊपर एक पुस्तक लिखी है, इसमें एक यूके है और एक क्या है भाई इंडिया है। पुस्तक का लेखक कौन है, लेखक थे डॉक्टर एस आर रंगनाथन, ठीक है ना, एस आर रंगनाथन। आपको अभी एमपी सेट का हम लोग पेपर सॉल्यूशन करवाएंगे, भाटी सर आपको बताएंगे, उस दौरान देखिएगा। यहां से एक प्रश्न आया हुआ है यूनेस्को का कि यूनेस्को जो है वो भारत में डीपीएल बनाता है। भारत में क्या बनाता है, डीपीएल बनाता है, यानी दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी बनाता है। वहां एक प्रश्न पूछा गया कि डीपीएल बनाने में किस विश्वविद्यालय का सहयोग रहा, ऐसा प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है ना, कि डीपीएल बनाता है कौन भाई, यूनेस्को बनाता है, ऐसा प्रश्न आएगा कि डीपीएल बनाता है कौन भाई, डीपीएल बनाता है यूनेस्को, ठीक है। अब यूनेस्को जो है वो किस यूनिवर्सिटी का सहयोग लेता है, ये प्रश्न वहां उसमें शामिल है, किस यूनिवर्सिटी का सहयोग लेता है ऐसा वहां पर पूछा गया है। और वहां पर नाम आएंगे, ऐसे कई सारे नाम आएंगे कि किस विश्वविद्यालय का सहयोग लेता है, तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, वो दिल्ली विश्वविद्यालय का या दिल्ली यूनिवर्सिटी का क्या लेता है भाई, सहयोग लेता है, ऐसा आपको क्या रखना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। सर ये एमआरएस लाइब्रेरी का पढ़ाते हैं, क्या करते हैं भाई, लाइब्रेरी पढ़ाते हैं, बिल्कुल पढ़ाते हैं भाई शशिकांत, बिल्कुल बिल्कुल। तो कहने का मतलब यहां से एक प्रश्न जो है वो पक्का एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एक पहले ugc net में इसी यूनेस्को का पूछा गया है, एक Information for all programme, ठीक है ना, यानी I F A P पूछा गया है और सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया कि I F A P जो है वो, वो किसका प्रोडक्ट है, ऐसे पूछा गया। अब I F A P है, अपने को देखने से ऐसे लग रहा है कि शायद ये इफ्ला के साथ जुड़ा होगा, लेकिन नहीं, ये इफ्ला के साथ नहीं जुड़कर किसके साथ जुड़ा हुआ है भाई, यूनेस्को के साथ जुड़ा हुआ है। तो आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में नेट करना है दोस्तों, फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको अच्छा करना है, फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको ये चीज़ें शामिल करनी है। आपको जिस मोटिव के साथ अपन चले हैं, जिस बिंदु के साथ अपन चले हैं कि अपन कैसे करें पहले अटेम्प्ट में ही, कैसे करें UGC NET Qualify are या पार, पहले पड़ाव में अपन कैसे शामिल करें। यूनेस्को के साथ पायलट प्रोजेक्ट करता है बिल्कुल, और डीयू की सहायता से बनाता है, और यह डीयू के लिए इंपॉर्टेंट समय होता है, ठीक है ना। ये डीयू के लिए क्या होता है, इंपॉर्टेंट टाइम होता है। इंपॉर्टेंट टाइम में आपको ध्यान में रखना पड़ेगा इस समयावधि का। जैसे एक नाम मैंने लिख दिया है दिल्ली यूनिवर्सिटी, और यहां पर इस समय, किस समय भाई, तो आप याद रखिएगा दिल्ली यूनिवर्सिटी और इस समय डॉक्टर एस आर रंगनाथन का समय आपको यहां ध्यान रखना है। किसका समय, तो आप याद रखिएगा दोस्तों डॉक्टर एस आर रंगानाथन का समय दिल्ली विश्वविद्यालय में कब से कब तक रहा, ऐसा समय का क्या है दोस्तों प्रश्न आएगा, तो वहां से आप आराम से और चीजें समझ जाएंगे कि हाँ शायद ऐसा ऐसा हुआ है, ठीक है ना। 2001 में शुरू हुआ है, बहुत अच्छी बात है। तो कह रहे, कहने का मेरा तात्पर्य यही है दोस्तों कि आप इन चीज़ों को अच्छे से कीजिए, जितना आप अच्छे से इनको पढ़ेंगे उतना ही आपको यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, आपको फायदा होगा, ठीक है ना। और उस फायदे के लिए अपन यहाँ पर क्या हो रहे हैं, शामिल हो रहे हैं, तो उसको भी आप बड़े अच्छे तरीके से क्या करते रहिएगा, देखते रहिएगा। जैसा मैंने आपको कहा कि सेलेक्टेड चीजें आप वहां से निकालिए, ठीक है ना, सेलेक्टेड चीजें आप वहां से निकालिए। जैसे एक छोटा सा और मैं आपको बता देता हूं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, सैंतालीस से तिरपन है भाई, है ना, याद रखिएगा। फॉर मोरिस ग्वायर है यहाँ पर, असिस्टेंट प्रोफेसर LIBRARIAN है, बिल्कुल जो साथी जुड़े हैं अपने पास में। वेरी गुड आफ्टरनून भाई आपको भी बेटा सभी को ही, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ये 1947 से 1953 आपको ध्यान में रखना है। तो जो चीजें अपने साथ में है लगातार अपन उन पे बातचीत करते हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्रैक करना है, तो फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए आपको बहुत सारी चीजें तैयार करनी पड़ेगी। जैसे एक है यहाँ पर types of subject, types of subject याद रखिएगा। अब टाइप्स ऑफ सब्जेक्ट के साथ में जुड़ा है एक क्या भाई, एक जुड़ा है modes of formation of subject, ठीक है ना। क्या जुड़ा है, mode of formation of subject. यहाँ क्या है भाई, सब्जेक्ट जो है वो जुड़ा हुआ है। ले लीजिए आराम से, एक एक प्रश्न आ जाएगा दोस्तों।
एक एक प्रश्न जो है वो गारंटेड यहाँ से आ जाएगा, बिल्कुल सौ प्रतिशत आसान से टॉपिक है। एक का काम यहाँ हो जाएगा और एक का काम यहाँ हो जाएगा। यहाँ से जो पूछा गया है दोस्तों वो पूछा गया है लैमिनेशन, वो पूछा गया है क्या भाई, तो याद रखिएगा वो पूछा गया है लैमिनेशन। ये भी एक शब्द से बना है, शब्द है लैमिनी, शब्द है क्या भाई, लैमिनी। और यहां से पूछा गया है कौन सा, इंजीनियरिंग कॉलेज लाइब्रेरी, ठीक है ना, याद रखिएगा engineering college library, engineering college college library ये पूछा गया है, ठीक है ना। ये यहां से पहले क्या है भाई, एग्जाम में पूछा गया है। तो एक आराम से एक प्रश्न जो है वो यहाँ से क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। बिल्कुल जो डाउट है वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। कितने विषय है, कैसे है, ये सारी चीजें आप यहाँ से तैयार कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको कहा यहाँ से जैसे अब का तो सीन थोड़ा सा मॉडरेट हो गया है, पहले यहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते थे वो फ्यूजन के पूछे जाते थे, ठीक है ना। ये भी आपको क्या है ध्यान रखना है। क्या पूछा गया था, बायोकेमिस्ट्री बहुत बार पूछा गया है, ये भी डीडीएलजे है ऐसे मानिएगा। बायोकेमिस्ट्री जो है वो भी क्या है बार बार पूछा गया। मुझे आज तो ये समझ नहीं आया कि फ्यूजन कैसे बेसिक सब्जेक्ट की कैटेगरी में आ गया। फ्यूजन विलेन तो है बेसिक सब्जेक्ट में बनता है, ये कॉम्प्लेक्स में आना चाहिए। कहाँ आइए, आपने गलत पढ़ लिया भाई, है ना, आपने गलत पढ़ लिया। फ्यूजन का मतलब वो फ्यूजन नहीं है, वो फिशियन है, ऐसे मानिएगा, ठीक है ना। वो ये है भाई, वो क्या है देखिएगा, ये है फिशियन, याद रखिएगा, ये है वो। इसका मतलब है विखंडन, इसका मतलब है क्या भाई अनिल, इसका मतलब है विखंडन है भाई, ठीक है ना, याद रखिएगा। सर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी या असिस्टेंट लाइब्रेरियन बनने के लिए विदाउट नेट जो होगा वो पीएचडी वैलिड है, सौ परसेंट वैलिड है। एक बार अनिल की बात पे चर्चा कर लेते हैं। देखो ये है विखंडन, ठीक है, और यहां पर बात करेंगे दोस्तों ये है फ्यूजन, ये है विलयन, ये क्या है भाई विलयन, याद रखिएगा। तो दोनों की अलग अलग कैटेगरी है। विलयन के साथ में आसवन, याद रखिएगा, विलयन के साथ में आसवन, आसवन के साथ में समूहन, ठीक है ना, यानी क्लस्टरिंग है। यहां पर ये डिस्टिलेशन है, याद रखिएगा दोस्तों यहां से। और इसकी एक और बात करें तो एक है संचयन, ठीक है ना, एक एंग्लोमरेशन है, एंग्लोमरेशन है, क्लस्टरिंग है, डिस्टिलेशन है, फ्यूजन है, और इसके अलावा है शिथिल समुच्चय, शिथिल समुच्चय एक, शिथिल समुच्चय दो, शिथिल समुच्चय तीन, कितने हो गए देखो, एक दो तीन चार पाँच छह सात, यानी कितने टोटल सात, सात किस में आ जाएंगे, सात सारे जटिल विषय में आ जाएंगे, सात किस में आ जाएंगे सारे, सात सारे के सारे किस में आ जाएंगे भाई, जटिल विषय में। आप जो करें हैं ना वो देखिएगा, वो भी आप देखिएगा, ये है विखंडन, तो विखंडन के साथ में है विच्छेदन, ठीक है, विखंडन के साथ में है क्या भाई, विखंडन के साथ में विच्छेदन, और विच्छेदन के साथ में है क्या भाई, अनाच्छादन, ठीक है, ठीक है भाई अनिल, देख लीजिएगा अच्छे से। ये है क्या भाई, ये है तीन, और ये तीनों कैसे विषय हैं, ये तीनों सरल या मौलिक विषय हैं। ये तीनों कैसे हैं तो आप याद रखिएगा, ये तीनों सरल या कैसे विषय हैं भाई? मौलिक विषय हैं। दो बीच में दो बच गए, पटलीकरण, ठीक है ना, विच्छेदन, अनाच्छादन, याद रखिएगा। इनको भी आप डिसेक्शन और डेन्यूडेशन याद रख सकते हैं। डिसेक्शन और डेन्यूडेशन भी आप क्या रख सकते हैं, याद रख सकते हैं। देखो ठीक है, एक है डिसेक्शन, एक है क्या भाई, डिसेक्शन है। डिसेक्शन का मतलब है विच्छेदन, ठीक है, डिसेक्शन का मतलब है क्या भाई, विच्छेदन, और डेन्यूडेशन जो है वो है क्या भाई, डेन्यूडेशन है वो है क्या भाई, वो है अनाच्छादन, ठीक है ना। ये है क्या भाई, तो आप याद रखिएगा ये है अनाच्छादन, यानी डेन्यूडेशन और डिसेक्शन, और इसके साथ एक है फिशन, एक क्या है भाई फिशन, यानी ये क्या है, तो ये है विखंडन। तीनों कैसे विषय हैं, तो तीनों जो हैं वो कैसे विषय हैं भाई, वो मौलिक या सरल विषय हैं। तो इसको आप क्या रख लीजिएगा, ध्यान रख लीजिएगा। जैसा मैंने आपको कहा mode of formation of subject कितनी विधियां हैं, mode of formation of subject के कुल कितनी विधियां, डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने कितनी दी है, राजीव ऐसे आएगा बेटा, और ए नीलमेघन ने कितनी बताई है, ऐसा आएगा, ठीक है ना। ऐसे प्रश्नों आपको तैयार करने हैं। आज की क्लास में अपन ने बातचीत की है, देखो सबसे पहले जिसके बारे में अपन ने की है वो है नेट कैसे करें आप Qualify are या पार। फ्यूजन को बेसिक सब्जेक्ट की कैटेगरी में रखा है, मैंने दो जगह देखा। हो सकता है बहुत सारे राइटर हैं आजकल, जन्मते ही राइटर होते हैं देखो लाइब्रेरी साइंस में, जिसके बाद थोड़ा सा है वही उसको बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करता है, तो अलग अलग लोगों की अलग अलग धारणाएं हैं देखो, ठीक है ना। तो पहली बात अपन कैसे करें उसके लिए बातचीत की अपन ने आर या पार आपको अभी करना है, साथ ही उसके लिए एक फिक्स डेट जो है वो डेट आपके साथ अनाउंस हो गई, उस डेट को आप ध्यान रखिएगा। पूरा नोटिफिकेशन है, फॉर्म फिल करिएगा, साथ ही उसके लिए आप तैयारी कीजिएगा। Future Librarian का ऐप भी डाउनलोड कीजिएगा। Future Librarian जो है उसमें आपको कंप्लीट ugc net का कोर्स आपको अवेलेबल हो जाएगा। उस कोर्स पे आप आकर भी क्या कर सकते हैं, अपनी तैयारियों को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं देखो, ठीक है। साथ ही आपको यहाँ से बहुत सारे टेस्ट पेपर मिल जाएंगे, उन टेस्ट पेपर के माध्यम से आप अपनी तैयारियों को परख सकते हैं। साथ ही साथ और भी कोई चीज़ हो जहाँ से अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो उसका आप डाउट सेक्शन के माध्यम से हमसे बातचीत कर सकते हो। हमने आपको पहले भी बताया कि हमारा सीन सीधा सीधा है कि आप जैसे जैसे आप उनको पढ़ेंगे आपके जहाँ भी डाउट होंगे वो सारे क्लियर होंगे। आप यूट्यूब पे हमारे साथ जुड़ते हैं, जैसे अभी अनिल का एक छोटा सा प्रश्न था, उसका पूरा जो क्लेरिफिकेशन है वो हम लगातार आप ही के सामने कर देते हैं, ठीक है ना। किस में क्या दे रखा है वो सारी बातें आपको बता देंगे। तो मेरा बताने का उद्देश्य है, हमारा मकसद केवल यही है दोस्तों, एक ऑथेंटिक कंटेंट प्रोवाइड करवाना, एक ऐसा स्वरूप आपको प्रोवाइड करवाना जो समय के साथ में आपको लगे ऐसा कि हाँ यार यहाँ से कुछ चीज़ें अच्छे से मिलती हैं। बिल्कुल sir please tell me about my doubt. आपका पीएचडी से रिलेटेड था, बिल्कुल आप पीएचडी एमलिस बेस पे कर सकते हैं। नेट और पीएचडी दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट पार्ट है, बस ये है थोड़ा सा नेट जो है वो ज़्यादा आपको सब्जेक्ट नॉलेज होगी तो आप कर पाएंगे। पीएचडी आप कहीं से भी कैसे भी आप कर सकते हैं, आजकल जैसा सीन है। विनोद जुड़ा अपने साथ, वेरी गुड आफ्टरनून भाई विनोद आपको भी। तो जो जो साथी जुड़ते हैं लगातार आप जुड़े रहिए। जैसा मैंने आपको कहा कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आप नेट कैसे करें, तो कुछ बिंदुओं पर अपन ने बातचीत की है, वो बिंदु आप तैयार कीजिए, इनिस को तैयार कीजिए, एग्रीस को तैयार कीजिए, या अन्य जो भी चीज़ें उनको आप ढंग से पढ़िए, तो आप आराम से नेट जो है वो आप Qualify कर जाएंगे, ठीक है ना। उसके लिए बस थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अन्य कोई भी जानकारी चाहिए तो जैसा हमने कहा 24 ओवर 7 डेज आप कभी भी हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप के माध्यम से आपको लगातार इस चीज़ का क्या मिलता रहेगा, जवाब जो है वो मिलता रहेगा। हमारे संबंधित ये Future Librarian से डेडिकेटेड या रिलेटेड जो भी बात है वो सारी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको कहा ऐप पे कंप्लीट कोर्स है और बहुत सारे जो कैंडिडेट जो है वो इस ऐप के माध्यम से जुड़ते हैं और Qualify होते हैं, तो आप भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। उसमें भी एक मिनिमम कॉस्ट निर्धारित की है, जैसे वो उदारवादी सिद्धांत जो है वो हमने यहाँ पर बता रखा है, तो उदारवादी सिद्धांत के माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। लगातार आप जुड़ते हैं, बड़ा ही अच्छा लगता है। ऐसे ही जुड़े रहिए, फिर आपसे रूबरू होंगे और अच्छी और शानदार बातों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।